मैं अब आपसे कुरुशी सुधारों के बार बोले जा रहे सबसे बड़े जूट के बारे में बात करूँगा जो काम 25-30 साल पहले हो जाने चाहिए थे वो आज करने की नौबत आई है पिछले छे साल में हमारी सरकार ने किसानों की एक एक जरूरत को ध्यान में रखते हुए अनेक महत्वकुन कदम उठाए हैं इसी कड़ी में देश के किसानों की उन मांगों को भी पूरा किया गया है जिन पर बर्सों से बर्सों से सिरफ और सिरफ मन्थन चल रहा था बीते कई दिनों से देश में किसानों के लिए जो नए कानून बने आजकल उसकी चर्चा बहुत है एक क्रिशी सुधार ये कानून रातो रात नहीं आये हैं पिछले बीस बाइस साल से इस देश की हर सरकार ने राज्यों की सरकार ने इस पर व्यापक चर्चा किये हैं कम अधिक सभी संगटनों ने इन पर मिमर्श किया है देश के किसानों के संगटन कुछी एक्सपर्ट्स कृषी अर्थसास्त्री कृषी वैज्ञानिक हमारे यहां के प्रोग्रेसिव किसान भी लगातार कृषी खेत्र में सुधार की मांग करते आये हैं सच पुछ मैं तो देश के किसानों को उन लोगों से जबाब मांगना चाहिए जो पहले अपने गोशना पत्र में इन सुधारों को की सुधार करने की बात लिखते थे वकालत करते थे और बड़ी बड़ी बाते करके किसानों के वोट बटोरते रहे लेकिन अपने गोशना पत्र में लिखे गए बादों को भी पूरा नहीं किया सिरफ इन मांगों को टालते रहे क्योंकि किसानों की प्रात्रिक्ता नहीं था और देश का किसान इंतजार ही करता रहा अगर आज देश के सभी राजरितिक दलों के पुराने गोशना पत्र देखे जाए तो उनके पुराने बयान सुने जाए पहले जो देश की क्रुशी ववस्ता संभाल रहे थे ऐसे महनुभावों की चिठियां देखी जाए तो आज जो क्रुशी सुधार हुए हैं वो उनसे अलग नहीं है वो जिन चीजों का वादा करते थे वही बाते इन क्रुशी सुधारों में की गई है मुझे लगता है उनको पीड़ा इस बात से नहीं है कि क्रुशी कानूनों में सुधार क्यों हुआ उनको तकलिफ इस बात में है कि जो काम हम कहते थे लेकिन कर नहीं पाते थे वो मोधी ने कैसे किया मोधी ने क्यों किया मोधी को इसका क्रेडिक कैसे मिल जाए मैं सभी राजनितिक दलों को हाज जोड के कहना चाहता हूं आप सारा क्रेडिट अपने पास रख लीजिए आपके सारे पुराने गोशना पत्रों को ही मैं क्रेडिट देता हूं मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए मुझे किसान के जीवन में आसानी चाहिए समरुद्धी चाहिए किसानी में आधुनिक्ता चाहिए आप कुरुपा करके देश के किसानों को बर्गलाना छोड़ दीजिए उन्हें ब्रमीत करना छोड़ दीजिए साथियों ये कानून लागू हुए 6-7 महिने से जादा समय हो चुका है लेकिन अब अचानक ब्रह्म और जूट का जान बिशाकर अपनी राजरितिक जमीन जोतने के खेल खेले जा रहे हैं किसानों के कंधे पर बंदुग रखकर बार किये जा रहे हैं आपने देखा होगा सरकार बार बार पूछ रही है मिटिंग में भी पूछ रही है पब्लिक ली पूछ रही है हमारे क्रिशी मंत्री टीम इंटर्यू में कह रहे हैं मैं खुद बोल रहा हूं कि आपको कानून में किस क्लोज में क्या दिक्कत है बताईए जो भी दिक्कत है आप बताईए तो इन राजनितिक दलों के पास कोई ठोस जवाब नहीं होता है और यही इन दलों की सच्चाई है साथ्यों जिनकी खुद की राजनितिक जमीन खिस गई है वो किसानों की जमीन चली जाएगी किसानों की जमीन चली जाएगर का डर दिखा कर अपनी राजनितिक जमीन खोज रहे हैं आज जो किसानों के नाम पर आंदोलन चलाने निकले है जब उनको सरकार चलाने का या सरकार का हिस्सा बनने का मोका मिला था उस समय इन लोगों ने क्या किया ये देश को याद रखना जरूरी है मैं आज देश स्वाद्चों के सामने देश के किसानों के सामने इन लोगों का कच्च चित्था भी देश के लोगों के सामने मेरे किसान भाई और बहनों के सामने, आज मैं खुला करना चाहता हूँ, मैं बताना चाहता हूँ. साथियों, किसानों की बाते करने वाले लोग, आज जूठे आशु बहाने वाले लोग, कितने निर्दरी हैं, इसका बहुत बड़ा सबूत है, स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट स्वामिनाथन कमिशन की रिपोर्ट आई, लेकिन ये लोग, स्वामिनाथन कमिटी की सिफारिशों को, आठ साल तक दबा कर बैठे रहे किसान आंदोलन करते थे, प्रदर्शन करते थे, लेकिन इन लोगों के पेट का पानी नहीं लिहला, इन लोगों ने ये सुनिशित किया, कि इनकी सरकार को किसान पर जाना खर्च न करना पड़े, इसलिए इस रिपोर्ट को दबा दो, इनके लिए किसान, देश की शान नहीं, इन्होंने अपनी राजनीती बढ़ाने के लिए किसान का समय समय पर इस्तमाल किया है, जब कि किसानों के लिए संबेदंसिल, किसानों के लिए समर्पित, हमारी सरकार किसानों को अन्रदाटा मानती है, हम ने फाइलों के धेर में फैंक दी गई, स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट बहार निकाला, और इसकी सिफारे से लागों की, किसानों को लागत का डेड़ गुना MSP हमने दिया, साथियों, हमारे देश में किसानों के साथ दोखागड़ी का एक बहुत ही बड़ा उदारा है, कॉंग्रेस सरकारों के द्वारा की गई कर्जमाफी, कि जब दो साल पहले मध्यप्रदेश में चुनाव होने वाले थे, तो कर्जमाफी का वाइदा किया गया था, कहा गया था कि सरकार बनने के दस दिन के भीतर सारे किसानों का कर्जमाफ कर दिया जाएगा, कितने किसानों का कर्ज माफ हुआ सरकार बनने के बाद क्या क्या बहाने बताए गए ये मज़्द प्रदेश के किसान मुझसे भी जादा अच्छी तरह जानते हैं राजस्तान के लाखों किसान भी आज तक कर्ज माफी का इंतजार कर रहे हैं किसानों को इतना बड़ा दोखा देने वालों को जब मैं किसान हित की बात करते देखता हूं तो मुणे बड़ा अशयर होता है कि कैसे लोग है क्या राजनिती इस हद तक जाती है क्या कोई इस हद तक छल कपड कैसे कर सकता है और वो भी भोले भाले किसानों के नाम पर किसानों को और कितना दोखा देंगे ये लोग साथियों हर चुनाव से पहले ये लोग कर्ज माफी की बात करते हैं और कर्ज माफी कितनी होती हैं सारे किसान इससे कवर होते हैं क्या जो छोटा किसान कभी बैंक का दरवाजा नहीं देखा है जिसने कभी कर्ज नहीं लिया उसके बारे में क्या कभी एक बार भी सोचा है इन लोगों ने और नया पुराना हर अनुभव ये बताता है कि जितनी ये गोशना करते हैं उतनी कर्ज माफिक कभी नहीं करते हैं जितने पैसे ये बेजने की बात कर रहते हैं उतने पैसे किसानों तक कभी पहुँचते ही नहीं हैं किसान सोचता था कि अब तो पूरा कर्ज माफ होगा और बडले में उसे मिलता था बैंकों का नोटिस और गिरपतरी का वारंट और इस कर्ज माफिका सबसे बड़ा लाप किसे मिलता था इन लोगों के करीबियों को ना ते रिष्टेदारों को अगर मेरे मिडिया के मित्र अगर थोड़ा खंगा लेंगे तो यह सब आठ दस साल पहले की रिपोर्ट में उन्हें पूरी तरह कच्चा चिठा मिल जाएगा यही उनका चरीत्र रहा है किसानों की राजनीती का दम भरने वालों ने कभी इसके लिए आंदोलन नहीं किया प्रदर्शन नहीं किया कुछ बड़े किसानों का कर्च दस साल में एक बार माप हो गया इनकी राजनीतिक रोटी सिख गई काम पूरा हो गया फिर गरीब किसान को कौन पुष्टा है बोर्ट बेंक की राजनीती करने वाले इन लोगों ने और इन लोगों को देश अब भली भाती जान गया है देश देख रहा है देश हमारी नियत में गंगा जल और मान नर्वदा के जल जसी पवित्रता भी देख रहा है इन लोगों ने दस सान में एक बार कर्ज माफी करके लगबग पचास हजार करोड रुपिय देने की बात कही दस सान में एक बार पचास हजार करोड हमारी सरकार ने जो पिएम किसान सम्मान योजना शुरू की है उसमें हर साल किसानों को लगबग पचास हजार करोड रुपिय मिलेंगे यानि दस सान में लगबग 5.5 लाग करोड रुपिया किसानों के बैंक खातों में सीधे ट्रांसपर और कोई लिकेज नहीं किसी को कोई कमिशन नहीं कट कल्चर का नामों निशान नहीं साथ क्यों अब मैं देश के किसानों को याद दिलांँ यूरिया की, याद करिए, साथ आठ साल पहले यूरिया का क्या होता था, क्या हाल था, रात राद बर किसानों को यूरिया के लिए कतारों में खड़े रहना पड़ता था, क्या इस सच नहीं है, कई स्थानों पर, यूरिया के लिए किसानों को लाटी चाग की खबरें आम तोर पर आती रहती थी, यूरिया की जम करके काला बजारी होती थी, होती तिक नहीं होती थी, किसान की फसल, खाद की किल्लत में बर्बाद हो जाती थी, लेकिन इन लोगों का दिल नहीं पसीश्ता था, क्या एक किसानों पर जुल्म नहीं था, अत्याचार नहीं था, आज मैं ये देखकर हैरान हूँ, कि इन जिन लोगों की वज़सें ये परिस्तित्य पैदा हुई, वो आज राजनीती के नाम पर खेती करने निकल पड़े, साथ क्यों, क्या यूरिया की दिक्कत का पहले कोई समाधा नहीं था, अगर किसानों के दुख दर्द, उनकी तकलिफों के प्रती, जराभी सम्वेजना होती, तो यूरिया की दिक्कत होती ही नहीं, हमने ऐसा क्या किया, कि सारी परेशानी खत्म हो गई है, आज यूरिया की किलती खबरे नहीं आती, यूरिया के लिए किसानों को लाठी नहीं खानी पड़ती, हमने किसानों की इस तकलिफ को दूर करने के लिए पूरी इमानदारी से काम किया, हमने काला बजारी रोकी, सक्त कदम उठाए, ब्रस्टा चार पन नकेल कसी हमने सुनिश्चित किया कि यूरिया किसान के खेत में ही जाए इन लोगों के समय में सबसीडी तो किसान के नाम पर चड़ाई जाती थी लेकिन उनका लाब कोई और लेता था हमने ब्रस्टा चार के जुगल बंदी को भी बंद कर दिया हमने यूरिया की सो प्रतिशन निम कोटिंग की देश के बड़े बड़े खात कारखाने जो तकनीक पुरानी होने के नाम पर बंद कर दिये गए थे, उन्हें हम फिर से शुरू करवा रहे हैं अगले कुछ साल में, यूपी के गोड़कपूर में, बिहार के बरोनी में, जारखन के सिंद्री में, ओडिशी के तालचेर में, तेलंगना के रामा गुंदम में, आधुनिक फर्टिलाजर प्लांट्स शुरू हो जाएंगे 50-60,000 करोड रुपिये सिर्फ इस काम के लिए खर्च किये जा रहे हैं ये आधुनिक फर्टिलाजर प्लांट्स रोजगार के लाखों नए अवसर पादा करेंगे, भारत को यूरिया उत्पादन में आत्मनिर भर बनाने में मदद करेंगे दूसरे देशों से यूरिया मंगवाने पर भारत के जो हजारों करोड रुपे खर्च होते हैं उन्हें कम करेंगे इन खाद कारखानों को सुरू करने से इन लोगों को पहले कभी किसी ने रोका था किसी ने मनाने किया था किसी ने नहीं कहा था नहीं टगना और जी मत लगाओ लेकिन ये नियत नहीं थी नीती नहीं थी किसानों के प्रती निष्ठा भी नहीं थी किसान से जूठे वाइदे करने वाले सत्ता में आते रहो जूठे वाइदे करते रहो मलाई खाते रहो यही इन लोगों का काम रहा है साथियों अगर पुरानी सरकारों को चिंता होती तो देश में सो के करीब बड़े सिंचाई प्रोजेक्ट दसकों तक नहीं लटकते बाद बनना शुरू हुआ तो पची सो साल तक बनी रहा है बाद बन गया तो नहरे नहीं बनी नहरे बन गई तो नहरों को आपस में जोड़ा नहीं गया और इसमें भी समाएं और पैसे दोनों की जम करके बरबादी की गई है अब हमारी सरकार हजारों करोर रुपिये खर्च करके इन सिचाई परियोजनाओं को मिशन मोड में पुरा करने में जुटी है ताकि किसान के हर खेत में पानी पहुँचाने की हमारी इच्छा पूरी हो जाए किसानों की इन्पुट कास कम हो लागत कम हो खेती पर होने वाली लागत कम हो इसके लिए भी सरकार ने निरंतर प्रयास की है किसानों को सोलर पंब बहुती कम किमत पर देने के लिए देश बर में बहुत बड़ा अभियान चलाय जा रहा है हम अपने अन्न दाता को उर्जा दाता भी बनाने के लिए काम कर रहे हैं इसके अलावा हमारी सरकार अनाज पैदा करने वाले किसानों के साथ ही मदुमक्थी पालन, पशुपालन और मचली पालन को भी उतना ही बढ़ावा दे रही है पहले की सरकार के समय देश में शहद का उत्पादन करीब 76,000 मेट्रिक टन होता था अब देश में एक लाग विस हजार मेट्रिक टन से भी जादा शहद हनी का उत्पादन हो रहा है 1,76,000 देश का किसान जीतना शहद मदू पहले की सरकार के समय निर्याद करता था आज उत्से दो गुना शहद निर्याद कर रहा है साथियों एक्षपर्ट कहते हैं कि एगरिकल्चर में मचली पालन वो सेक्टर हैं जिसमें कम लागत में सबसे जादा मुनाफ़ा होता है मचली पालन को बढ़ावा देने के लिए हमारी सरकार ब्लू रिवलुशन स्किम चला रही है कुछ समय पहले ही बीस हजार करोड रुपी की प्रधान मंत्री मत्स संपधा योजना भी शुरू की गई है मैं अब आपसे कुछी सुधारों के बार बोले जा रहे सबसे बड़े जूट के बारे में बात करूंगा बार बार उद जूट को दोराये जा रहा है जोर जोर से बोला जा रहा है जहां मोका विले वहां बोला जा रहा है बिना सिर पर बोला जा रहा है जैसे मैंने पहले कहा था स्वामी नाथन कमिटी की रिपोर्ट को लागू करने का काम हमारी ही सरकार ने किया अगर हमें MSP हटानी होती तो स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट लागू ही क्यों करते भाई आपने भी नहीं की थे हम भी नहीं करते हमने तो ऐसा नहीं कि हमने तो लागू की दूसरा ये हमारी सरकार MSP को लेकर इतनी गंबीर है कि हर बार बुवाई से पहले MSP की गोशना करती है इस से किसान को भी आसानी होती है उन्हें भी पहले पता चल जाता है कि कि इस फसल पर इतनी MSP मिलने वाली है वो कुछ बदलाव करना चाहता है तो उसे सुवीधा होती है साथियो छे महिने से जादा का समय हो गया जब ये कानून लागू किये गए ये कानून तो लागू हो चुके थे 6 मेने पहले हो चुके थे कानून बनने के बाद भी वैसे ही MSP की गोषणा की गई जैसे पहले की जाती थी कोरोना महामारी से लड़ाई के दोरान भी ये काम पहले की तरक किया गया MSP पर खरीदी भी उनी मंडियों में हुई जिन में कानून बनने से पहले होती थी कानून बनने के बाद भी मही हुई अगर कानून लागू होने के बाद भी MSP की गोषणा हुई MSP पर सरकारी खरीदी हुई, उनी मंडियों में हुई, तो क्या कोई समझदार इस बात को स्विकार करेगा कि MSP बंद हो जाएगी? और इसलिए मैं कहता हूँ, इससे बड़ा कोई जूठ नहीं हो सकता, इससे बड़ा कोई शरियंत्र नहीं हो सकता, और इसलिए मैं देश के प्रतेक किसान को इविश्वात दिलाता हूँ, कि पहले जैसे MSP दी जाती थी, वैसे ही दी जाती रहेगी, MSP न बंद होगी, न समाप्त होगी. साथियो, अब मैं आपको जो आंकड़े दे रहा हूँ, वो दूद का दूद और पाने का पानी कर देंगे. पिछली सरकार के समय गेहू पर MSP थी 1400 रुपिय प्रतिक क्विंटल, हमारी सरकार प्रतिक क्विंटल गेहू पर 1975 रुपिय MSP दे रही है. पिछली सरकार के समय धान पर MSP थी 1310 रुपिय प्रतिक क्विंटल, हमारी सरकार प्रतिक क्विंटल धान पर करीब 1870 रुपिय MSP दे रही है. पिछली सरकार में ज्वार पर MSP की MSP थी 1520 रुपिय प्रतिक क्विंटल, हमारी सरकार ज्वार पर प्रतिक क्विंटल 2640 रुपिय MSP दे रही है. पिछली सरकार के समय मसूर की दाल पर MSP थी 1950 रुपिय है, हमारी सरकार प्रतिक क्विंटल मसूर दाल पर 5100 रुपिय MSP दे रही है. पिछली सरकार के समय चने पर MSP थी 3100 रुपिय है, हमारी सरकार अब चने पर प्रतिक क्विंटल 5100 रुपिय MSP दे रही है. पिछली सरकार के समय तूर दाल पर MSP थी 4,300 रुपिय प्रतिक्विंटल हमारी सरकार तूर दाल पर प्रतिक्विंटल 6,000 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार के समय मुंग दाल पर MSP थी 4,500 रुपिय प्रतिक्विंटल हमारी सरकार मुंग दाल पर करीब 7,200 रुपिय MSP दे रही है साथियों यह इस बात का सबूत है कि हमारी सरकार MSP समय समय पर बढ़ाने को कितनी तवज्जो देती है कितनी गंभीरता दे देती है MSP बढ़ाने के साथी सरकार का जोर इस बात पर भी रहा है कि जादा से जादा अनायच की खरीदारी MSP पर की जाए पिछली सरकार ने अपने 5 साल में किसानों से लगबग 1700 लाख मैट्रिक तन धान खरीदा था क्यांकर याद रखना हमारी सरकार ने अपने 5 साल में तीन हजार लाख मैट्रिक तन धान किसानों से MSP में खरीदा करीब करीब डवल पिछली सरकार ने अपने 5 साल में करीब पौने 4 लाख मैट्रिक तन तिलहन खरीदा था हमारी सरकार ने अपने 5 साल में 56 लाख मैट्रिक तन से जादा MSP पर खरीदा है अब सोचिए कहां पौने 4 लाख और कहां 56 लाख यानि हमारी सरकार ने न सिर्फ MSP में वृद्धी की बल्कि जादा मात्रा में किसानों से उनकी उपज को MSP पर खरीदा है इसका सबसे बड़ा राब यह हुआ है कि किसानों के खाते में पहले के मुकाबले कहीं जादा पैसा पहुचा है पिछली सरकार के 5 साल में किसानों को धान और गेहूं की MSP पर खरीदने के बड़ले में 3,74,000 करोड रुपिय मिले थे हमारी सरकार ने इतने ही साल में गेहूं और धान की खरीद करने किसानों को 8,00,000 करोड रुपिय से जादा दिये साथियों राज नीती के लिए किसानों का उप्योग करने वाले लोगों ने किसान के साथ क्या वर्ताव किया इसका एक और दरन है दल्हन की खेती 2014 के समय को याद कीजिए किस प्रकार देश में दालों का संकर था देश में मचे हाहारकार के बीच दाल विदेशों से मंगाई जाती थी हर रसोई का खर्च दाल की बढ़ती किमतों के साथ बढ़ रहा था जिस देश में दुनिया में सबसे ज़्यादा दाल की खपत है उस देश में दाल पैदा करने वाले किसानों को तबाह करने में इन लोगों ने कोई कसर नहीं काय रखी थी किसान परेशान था और वो मौज ले रहे थे जो दूसरे देशों से दाल मंगवाने के काम में उनको मजा आता था यह बात मैं मानता हूं कि कभी कभी कभार प्राकृति के आपदा आ जाए अचानक कोई संकर आ जाए तो विदेश से दाल मंगवाई जा सकती है देश के नागरिकों को बुका नहीं रखा रखता लेकिन हमेशा ऐसा क्यों हो साथ क्यों यह लोग दाल पर जादा MSP भी नहीं देते थे और उसकी खरीद भी नहीं करते थे हालत यह थी कि 2014 से पहले के पांच साल उनके पांच साल उन्होंने सिर्फ जब 2014 में हमारी सरकार आई तो हमने नीती भी बडली और बड़े निर्ने भी लिए हमने किसानों को भी दाल की पैदावर के लिए प्रोचाहित किया भाई और बहनों हमारी सरकार ने किसानों से पहले की तुल्ना में 112 लाख मैट्रिक टन बैद दुबारा बोलता हूं एक सो बारा लाख मैट्रिक टन डाल एमेस पी पर खरीदी सोचिए बेड़ लाख उनके जमाने में वहां से हम सीधे ले गए 112 लाख मैट्रिक टन उन लोगों ने अपने पांच सालों बें दाल किसानों को दाल पैदा करने वाले किसानों को कितना रुपिया दिया साड़े 600 करोड रुपिय है हमारी सरकार ने क्या किया हमने करीब करीब 50,000 करोड रुपिय दाल पैदा करने वाले किसानों को दिया कहां 600 करोड कहां 50,000 करोड आज दाल के किसान को भी जादा पैसा मिल रहा है दाल की कीमते भी कम हुई है जिससे गरीब को सीधा फाइदा हुआ है जो लोग किसानों को ना MSP दे सके ना MSP पर डंग से खरीच सके वो MSP पर किसानों को गुमरा कर रहे है साथियों कुरुसी सुधारों से जुड़ा एक और जूट फैलाया जा रहा है APMC याने हमारी मंडियों को ले करके हमने कानून में क्या किया है हमने कानून में किसानों को आजादी दी है नया विकल्प दिया है अगर देश में किसी को साबुन बेच रहा हो तो सरकार ये तय नहीं करती कि सरफ इसी दुकान पर बेच सकते हो अगर किसी को स्कूटर बेचना हो तो सरकार ये तैं नहीं करती कि सिर्फ इसी डीलर को बेच सकते हो लेकिन पिछले सब्तर साल से सरकार किसानों को ये जरूर बताती रही है कि आप सिर्फ इसी मंडी में अपना अनाज बेच सकते हो मंदी के अलावा किसान चाहकर भी अपनी फ़सल कहीं और नहीं बेच सकता था नए कानून में हमने सिर्फ इतना कहा है कि किसान अगर उसको फायदा नज़राता है तो पहले की तरह जाके मंदी में बेचे और बाहर उसको फायदा होता है तो मंडी के बहार जाने का उसको हग मिलना चाहिए उसकी मर्जी को क्या लोक तंद्र में मेरे किसान भाई को इतना हग नहीं हो सकता है अब जहां किसान को लाब मिलेगा वहां वो अपनी उपज बेचेगा मंडी भी चालू है मंडी में बेचा करके बेच सकता है जो पहले था वो भी कर सकता है किसान की मर्जी पर करेगा बल्कि नए कानून के बाद तो किसान ने अपना लाब देकर अपनी उपज को बेचना शुरू भी कर दिया है हाली में एक जगे पर धान पैदा करने वाले किसानों ने मिलकर एक चावल कमपनी के साथ समझोता किया है इससे उनकी आमदनी 20 प्रतिशट बड़ी है एक और जगह पर आलू के 1000 किसानों ने मिलकर एक कमपनी से समझोता किया है इस कंपनी ने उन्हें लागत में 35% जादा की गारंटी दी है एक और जगह की खबर में पढ़ा रहा था जहां एक किसान ने खेत में लगी मिर्च और केला सीधे बाचार में वेचा तो उसे पहले से दो गुनी कीमत मिली आप मुझे बताईए देश के प्रते किसान को ये लाप ये हक मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए किसानों को सिर्फ मंडियों से बात कर बीते दसकों में जो पाप किया गया है ये कृशी सुधार कानून उसका प्रायस चीत कर रहे हैं और मैं फिर दोह रहता हूँ नए कानून के बात छे मेने हो गया कानून लग हो गया हिंदुस्तान के किसी काउने में कहीं पर भी एक भी मंडी बंद नहीं हुई है फिर क्यों जूट फेलाए जा रहा है सच्चाई तो ये है कि हमारी सरकार एपी एमसी को आदूर रुइक बनाने पर उनके कंप्यूटी करान पर पान्सो करोड रुपिय से ज्यादा खर्च कर रही है फिर ये एपी एमसी बंद किये जाने की बात कहां से आई बिना सहर पर बस जूट फेलाओ बार बार बोलो साथ क्यों नए कुरुसी सुधारों को लेकर तीसरा बहुत बड़ा जूट चल रहा है फार्मिंग एग्रिमेंट को लेकर देश में फार्मिंग एग्रिमेंट का कोई नई चीज नहीं है क्या कोई नया कानून बना कर हम अचानक फार्मिंग एग्रिमेंट को लागू कर रहे हैं जी नहीं हमारे देश में बरसों से फार्मिंग एग्रिमेंट की विवस्ता चल रही है एक दो नहीं, बलकि अनेग राज्यों में पहले से फार्मिंग अग्रिमेंट होते रहे हैं, अभी किसी ने मुझे एक अख़बार की रिपोर्ट बेजी, आठ मार्च 2019 की, उसमें पंजाब की कॉंग्रेस सरकार, किसानों और एक मल्टिनेशनल कंपनी के बीच आठ सो करोर रुपिये के फार्मिंग अग्रिमेंट का जश्ट मना रही हैं, इसका स्वागत कर रही हैं, पंजाब के मेरे किसान भाई बेहनों की खेती में जादा से जादा निवेश हो, ये हमारी सरकार के लिए भी खुशी की बाद है, साथियों, देश में फार्मिंग अग्रिमेंट से जुड़े पहले जो भी तौर तरीके चल रहे थे, उसमें किसानों का बहुत जोखिम था, बहुत रिश्ट था, नए कानून में हमारी सरकार ने फार्मिंग अग्रिमेंट के दोरान किसान को सुरक्षा देने के लिए कानूनी प्रावधान किये, हमने तय किया है कि फार्मिंग अग्रिमेंट में सबसे बड़ा हीत अगर देखा जाएगा, तो वो इस किसान का देखा जाएगा, हमने कानूनन तय किया है कि किसान से agreement करने वाला अपनी जिम्मेदारी से भाग नहीं पाएगा जो किसान को उसने वादा किया होगा वो sponsor करने वाले को वो भागिदार को उसे पूरा करना ही होगा अगर नए किसान कानून लागू होने के बाद कितने ही उदान सामने आ रहे हैं जहां किसानों ने अपने इलाके में SDM से सिकायत की और सिकायत के कुछी दिन के भीतर किसानों को अपना बकाया मिल गया साथियों फार्मिंग एग्रिमेंट में सिर्फ फसलों या उपज का समझोता होता है जमीन किसान के ही पास रहती हैं एग्रिमेंट और जमीन का कोई लेना देना नहीं है प्राक्रू के दिख आपदा आ जाएं तो भी एग्रिमेंट के अनुसार किसान को पूरे पैसे मिलते हैं नए कानूनों के अनुसार अगर अंचानक याने जो एग्रिमेंट ताय हुआ है लेकिन जो स्पॉंसरर है, जो भागिदार है, जो पुझी लगा रहा है और अचानक मुनाभ़ा बढ़ गया और किसान के कौन्ट्रेक्ट में तो कम पैसा है लेकि मुनाभ़ बढ़ गया तो इस कानून में ऐसा प्राफदान है कि जो बड़ा हुआ मुनाफा है किसान को उसमें से भी कुछ हिस्सा देना पड़ेगा साथ्यों agreement करना है या नहीं करना है ये कोई compulsory नहीं है ये किसान की मरजी पर है वही किसान चाहेगा तो करेगा नहीं चाहेगा तो नहीं करेगा लेकिन कोई किसान के साथ बेइमानी न कर दे किसान के भोलपन का फायदा उठा नहीं तो नहीं कि स्पॉंसर करने वाले को एग्रिमेंट खत्म करने का दिकार नहीं है अगर वो agreement खत्व करेगा तो उसे भारी जुर्माना किसान को देना होगा लेकिन अब वही agreement किसान समाप्त करना चाहे तो किसी भी समय बिना जुर्माने के वो किसान अपना फैसला ले सकता है राज्य सरकारों को मेरा सुजाव है कि आसान भाषा में आसान तरीके से समझ माने वाली farming agreement उसका एक खाका बना करके किसानों को देखे रखना चाहिए ताकि कोई किसान से cheating न कर सके साथियो मुझे खुशी है कि देज भर में किसानों ने न एक रुशी सुधारों को न सिर्फ गले लगाया है बलकि ब्रह्म फैलाने वालों को भी सीरे से नकार रहे हैं जिन किसानों में अभी थोड़ी से भी आशन का बच्ची है उनसे मैं फिर से कहूँगा कि आप एक बार फिर सोचिए जो हुआ ही नहीं है जो होने वाला ही नहीं है उसका भ्रह्म और डर फैलाने वाली जमाद से आप सतर्क रहिए किसानों के ऐसे लोगों को मेरे किसान भाईयों बैनों पहचानिये इन लोगों ने हमेशा किसानों से दोखा दिया है उनको दोखा दिया है उनका इस्तेमाल किया है और आज भी यही कर रहे हैं मेरी इस बातों को इसके बाद भी सरकार के इन प्रयासों के बाद भी अगर किसी को कोई आशंका है तो हम सर जुका कर किसान भाईयों के सामने हाद जोड़कर बहुती विनम्रता के साथ देश के किसान के हित में उनकी चिंता का निराकरण करने के लिए हर मुद्दे पर बात करने के लिए तयार है देश का किसान, देश के किसानों का हीत हमारे लिए सर्वोच्च प्रात्मिक्ताओं में से एक है साथियों, आज मैंने कई बातों पर विस्तार से बात की है कई विशों पर सच्चाई देश के सामने रखी है अभी 25 दिसंबर को स्रद्दे अटल जी की जन्म जहनती पर एक बार फिर 22 विशे पर देश भर के किसानों के साथ विस्तार से बात करने वाज़े